असलाम उलेकुम दोस्तों, तो कैसे हो, आप सब उमीद करती हूँ, आप सब खेरियस से होंगे, तो आज हम बनाने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला वाइट सॉस पास्ता, तो फ्रेंट्स, आज मैं आपके साथ एक बात भी शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, अगर आपको मेरे से पसंद आती है, तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर से सब्सकाइब कर लीजे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़िदार सी रेसेपी है, तो सबसे पहले देखिए, यहां पर मैंने ले लिया है, तकरीबन मैंने यहां पर एक कप पास्ता लिया है, तो यह सारा पास्ता हम इसमें दाल लेंगे, और इसको हम अच्छे से बॉयल होने देंगे, तो अच्छे से यह बॉयल हो जाना चाहिए, तब तक हमने इसको हाई फ्लेम पर मिक्स करते हुए पकाना है तो friends देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था मैं शुरू करने वाली हूँ friends अपना plot kitchen तो friends मुझे plot kitchen में भी आप लोग support कीजिए तो मैंने facile SS के लिए apply किया था जो की आ गया है और मैंने SS umat उपर भी apply कर दिया है जो की review में है तो यह instagram की idea आपको मैं अपने description में दे दूँगी तो देखिए friends past अच्छे से boil होगा है मैंने कड़ाई रख ली है gas पर जिसमें मैं दाल लिया है एक चमच बटर दाल लिया है अब इसमें हम दाल लेंगे आपर एक से देर चमच मैदा इसको अच्छे से भून लेना है मैदे को low flame पर तो देखिए friends मैंने अपने cloud kitchen में सबसे पहले मैंने pizza रखे है सिर्फ pizza रखे है हर खिसम का pizza मैंने इसमें रखा है जैसे कि wedge है non wedge है पनीर का है आपको जो भी pizza चाहिए अगर आपको टेस्ट करना है तो मुझे order कर सकते हैं तो यह में कप से शुरू होगा मेरा restaurant तो मैं आपको next video में बताऊंगी तो देखिए यहां पर मैंने इसमें दूद दाल लिया है मैदे को अच्छे से भूनने के बाद और हमें एक whisker से देखिए अच्छे से इसको इस तरह से mix करना है थोड़ा सा पहले दूद दालेंगे फिर इसको अच्छे से mix करेंगे तो सबसे पहले अधी चोटी चमस हमें दालेंगे kalim links border और उसके बाद हम दालेंगे आधी चमस नमक तो नमक अपने टेसे ही 사बसे डाल लीजिए आधी चमच हम इसमें डाल लेंगे red chili flex और थोड़ा सा इसमें डाल लेंगे आधी चमच जितना औरी गैनों डाल लेंगे तो friends जैसे आपने मुझे YouTube पर support किया है वैसे ही मुझे Cloud Kitchen पर भी support कीजिए तो friends देखें यहां पर मैंने औरीगेनों डाल लिया है और हम इसको अच्छे से mix कर लेंगे और mix करने के बाद एक तकरीवन सिर्फ हमें इसको एक minute के लिए पकाना है तो यहां पर हमारी sauce अच्छे से गाड़ी हो जाएगी तो देखें friends यहां पर मैंने इसको एक minute के लिए पका लिया है तो देखें friends फसाई लेसेस दालने के बाद मुझे तकरीवन एक महिना लग गया था लाइसेस आने के लिए तो जैसे ही फसाई लेसेस आ चुका था तो मैंने जुमाटो पर इसे apply कर दिया है तो देखें पास्ता दालने के बाद हमने इसको अच्छे से mix कर लेना है इस तरह से तो अच्छे से mix करने के बाद देखें friends अब मैं इसमें दालूँगी यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया जो दालना बिल्कुल optional है तो यहाँ पर हरा धनिया दालने के बाद हम इसको अच्छे से mix कर लेंगे और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मज़े का और टेस्टी हमारा white sauce pasta बनकर ready है तो flame को बनकर लेंगे और हम इसको serve कर लेंगे तो देखें अब हम इसको serve कर लेंगे तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सा हमारा white sauce pasta बनकर ready है और देखा आपने कितना जल्दी और जटपर तरीके से ये बनकर रेडी हो जाता है तो आप भी से जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए फ्रेंट्स के आपको रेसिपी कैसी लगी तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आती है प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और प्लीज मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए तो इंशालला बहुत ही जल इसी तरह की कोई आसन और मज़िदार रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा अलाहाफीस